आपका स्वागत है आज की प्रेस कॉंफरेंस में सबसे पहले मैं मीडिया के साथियों का धन्यवाद करना चाहूंगी इस चुनाव में जहां हमारे लिए तो पार्टियों के लिए पुलिटिकल लोगों के लिए तो ज्यादा एक्टिव होता ही है लेकिन हमारे साथ साथ जो ह हमारे मीडिया के साथ ही है उनके लिए भी बहुत गुरूलिंग रहा बहुत आप लोगों को भी मशक्कत करनी पड़ी जगे जगे रिपोर्टिंग के लिए कोशिश की आप लोगोंने भी फीड़ बैक लेने की तो आपका मैं धन्यवाद करती हूं कि आपका जो सेहयोग हम में इस चुनाओ के दोरान मिला है we are grateful अब साथियों कल मदान हो चुका और मदान के और काउंटिंग के बीच में स्पेकुलेशन चलती रहेगा क्योंकि electronic media का काफी रोल होता है social media का और electronic media को दो दिन कुछ ना कुछ दिखाते रहना पड़ेगा तो वो भी एक हिस्सा है इस पूरे process का वो अपनी जगे है और वो चलेगा मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगी कि Congress Party ने चुनाओ लड़ा एक जुट होकर चुनाओ लड़ा हमारे कार्यकरताओं ने बड़ी मेहनत की है हमारे candidates ने सबने मेहनत की है और आप ये बात को समझेंगे कि जो लोगसभा का चुनाओ था तब से अब तक चंद महिनों में उस समय भारतिय जनता पार्टी ने दस सीटें जीती बहुत भारी मार्जन से जीती और अगर उस समय का विशलेशन देखे हम तो नब्बे में से उनोंने 79 सीटों पर बड़त हासिल कीती लोगसभा चुनाओ के समय और तब से अब तक अब ये भी बात मानेंगे कि इन्होंने नारा दिया 75 पार ये चाहते तो 80 पार दे सकते थे लेकिन इन्हें समझ आ गई थी जहां एक और कि वो लेवल नहीं रहेगा इनका दूसरी और बढ़ चड़कर इन्होंने 75 कहा तो कहीं ना कहीं ये इस बात को भी समझ गए थे कि जो हर्याना की स्थिती है वो बदल चुकी और वो दूसरा इस चीज़ का प्रमान ये है इस बात का कि जब हर्याना चुनाओ आए तो इन्होंने हर्याना के किसी मुद्दे को नहीं चुआ वरना पात साल की अचीवमेंट्स को उपलब्धियों का ये ब्यौरा दे कर अपना चुनाओ लड़ते और कॉन्फिडेंस से लड़ते वो कॉन्फिडेंस भी नहीं दिखा ना मुद्दे हमें नजर आए हर्याना के इन्होंने अपना शीर्ष नेत्रित मानिय प्रधान मंत्री जी से लेकर सभी को हर्याना में उतारा इन्हें ना तो हर्याना में अपने काम पर विश्वास था ना इन्हें अपने हर्याना के नेत्रित्व पर विश्वास था इसलिए ये केंद्र से नेताओं को भी लाए बहुत जियादा तादाद में और दूसरी और जो मुद्दे थे वो भी मुद्दे इन्हों ने ऐसे दिये चाहे 370 दिया हो चाहे NRC लाए हो मुद्दे भी ये ऐसे लाए ताकि हर्याना के लोगों का ध्यान ये बाड़ सके डाइवर्ट कर सके तो इन सब बातों से ये साफ जाहिर होता है कि इन्हें अपने आप पर confidence नहीं इन्होंने कोई काम नहीं किया जिसके बूते पर ये वोट मांग सकते तो अपने काम पर confidence नहीं था अपने नित्रत्व पर confidence नहीं था मुद्दों पर confidence नहीं था तो ये सारी बातें साफ जाहिर हो गई हैं इस चुनाव के रही बात कॉंग्रस पार्टी के कॉंग्रस पार्टी ने आप जानते हैं सभी हमारी election going states में बदला हुआ organization के level पर हर्याना में भी हुआ हर्याना में बदलाव होने के बाद काम हमारा चलता रहा और सभी लोगों ने हमारे सभी नेताओं ने कार्य करताओं ने मिल कर ये चुनाव लड़ा है हर जिगे जमीन पर मिहनत की चुनाव में लग गए हमने अपना घोशना पत्र भी जारी किया जिसका चारों और व्यापक रूप से बहुत positive उसका impact हुआ है हमने हर वर्ग को साथ लिया क्योंकि कॉंग्रिस पार्टी जहां सामाजिक रूप से 36 बिरादरी की पार्टी रही है वहीं जहां विकास की बात है भार्तिय जनता पार्टी केवल वादों पर और अपने नारों पर ही आधारित रहती है जमीन पर कारिये पर नहीं आधारित रहती और कॉंग्रेस पार्टी सबको साथ लेकर चलती है समाजिक रूप से और जहां तक कि विकास की बात है हर वर्ग का हमने ध्यान रखा तो उसका भी एक अच्छा इंपक्ट जैसा मैंने कहा अच्छा इंपक्ट उसका हुआ समय साथियों कम होता ही है चुनाओं में 15-20 दिन maximum उसको देखते हुए आप ये मानेंगे कि आज के दिन जब लोगों में आम चर्चा हो गई कि सरकार कॉंग्रेस की बनेगी तो ये किसी बात पर तो आधारित रही बात जो जमीन पर एक positive impact आया इस बात को सब माते और कल से आज तक हम report ले रहे हैं अपने कारिय करताओं से अपने लीडर से चारों और से हम report ले रहे हैं और मैं कह सकती कि कॉंग्रेस पार्टी सरकार बनाने जा रही है ये हमारा assessment है और इस बात को हर्याना के लोग भी मानते हैं मीडिया के साथ ही मानते हैं ये नहीं वो अलग बात है लेकिन हर्याना में जिस तरह से चुनाव लड़ा गया हमने हर्याना के लोगों के जो मुद्दे हैं उन से ध्यान डाइवर्ट नहीं होने दिया भारतिय जंता पार्टी का प्रयास शुरू से आखिर तक यही रहा कि हर्याना के मुद्दों पर ना आकर दूसरे मुद्दों पर वो रहे और हमने उसको हमेशा हरियाना सेंट्रिक अपना कैम्पेंड रख था चारों और हम गए और सब तरब से बहुत पॉजिटिव हमें लोगों का रिस्पॉंस भी मिला है और वो हमारी असेस्मेंट है हमारा फीडबैक है हमारे इंपुट है हमारी सरकार बनाने में पूरा सहायक रहा हैं जी ये वाली बात मैं जानती हूँ पहले दिन से आप लोग पूछ रहे हैं लेकिन आज के दिन मैं ये फीडबैक के बाद मैंने पहले भी कहा कि सरकार हमारी बनेगी हैं जी अमेले की संख्या क्या होती हैं अमेले की संख्या क्या होती है कि पंतालिस से ज्यादा हमारे से ज्यादा होगी हमारे से अमारे मतलब हमारे अपने बूते पर बीगी पेट मशीनों को लेकर नोंने अपनी आपती वहां पर दर्ज करवाई थी और एक और मैं सवाल है पत्यबाद में भी एक गाड़ी पकड़े गी जिसमें गारेकरता कर रहे हैं कि EVM की मशीने संदिक धालत में पड़ी थी, तो क्या आपको ऐसा कोई अंदेशा है कि EVM मशीन में पहले भी कॉंग्रिस पार्टी की सवाल खड़े करती रही है, कि कोई छेर खानी है, ऐसा कुछ हो सकता है, पहले आप बता दें, फिर चंदरवॉन साहब अपना रात का इंसिने कि ये अपने प्रशासन का सत्ता में होने का दुरूपयोग करते रहे हैं, किया है, अब भी कर रहे हैं, जगय जगय से हमें जो इस तरह की कंप्लेंट्स आई हैं, काइदे से तो एक भी कंप्लेंट नहीं होना चाहिए, अगर ये फूल प्रूव मेथड है, जो कि इलेक्श कमिशन, हम बार बार उनके पास गए हैं, इलेक्शन कमिशन हमें विश्वास दिलाता रहा है, कि कोई छेड़ चार नहीं हो सकती, ना वो अलाओ कर सकते, तो इस तरह की बातें कंप्लेंट कहीं आनी ही नहीं चाहिए, और मैं भी आपको कह सकती हूँ कि जब हम वोट डालने गए हैं, तो वो साथ सेकंड से कहीं ज्यादा अर्सा समय लग रहा था उसको रेजिस्टर होने ही, तो ये बातें हैं जो इलेक्शन कमिशन को देखनी होगी, इसका उनको एंक्वाइरी करनी होगी, चाहे हमारे यहां का है, चाहे पते बात का है, और भी जग्या की हैं, तो इस तरह की चीज ना हो, ये तो इलेक्शन कमिशन को देखना होगा, और अब जब काउंटिं होगी, तब भी हम इस चीज को देखेंगे, तो ये प्रोसेस है, इस बात का, एक भी क्वेस्टिन माक अगर आता है, तो ये हमारे लोग तंद्र के लिए, या इलेक्शन कमिशन इंडिया के लिए कोई अच्छा रिफलेक्शन नहीं है, ये बात तो है, जी, सरकार है उनकी, सरकार है, उनी से थी, हमारा मुकाबला तो बीजेपी से ही था, और हमने सत्ता भी उनसे ही लेनी, मैंडम एक विशा कल से एग्जिट पोल्स का, जी, एग्जिट पोल्स को तो आप क्योंके कल ही बोल दिया था, उसके विश्वास नहीं करते है, लेकिन कल ऐसे चीवने से नहीं होड़ा से एक चैनल से पूछा था, तो एक कटो क्वेशन भी था, जो उनने सहसने से उसका ज आप किसी भी एक बात पर या कुछ नहीं, जैसा मैंने कहा, कॉंग्रेस पार्टी जब चुनाओं में हम गए हैं, हमारा कार्य करता, हमारा नेत्रित्व और हमारी विचारधार, तीनों चीजें लेकर हम लोगों के बीच में गएं, और हमने, सबने मिलकर चुनाओं लड़ा अब तीन चीजी होती है, और फिर अल्टिमेंटली जनता है, जिसका विश्वास हमारी तीन चीजों पर होता है, कार्य करता, नेत्रित्व और विचारधार नेत्रित्व और फिर अल्टिमेंटली जनता है, तो इसके पिछे को अल्टिमेंटली जनता है, तो इसके पिछे कोई बात नहीं है, चुनाओं में सोनिया जी ने आनना था, लेकिन उनकी तबियत खराभा होने के कारण वो नहीं आ पाए, और राहुल जी अपने आप पर आपने आप भी आए, और एक जगह जहां मैडम की तबिया ठीक नहीं थी, तो हमने रिक्वेस्ट किया कि राहुल जी आए, तो उसमें राहुल जी आए थी, और बाकी हमारे दूसरे नेता भी आए हैं, अश है, और मीडिया उनको ज्यादा देखता है, हमारे लोगों को इतना नहीं देख पाता है, तो मीडिया भी वहां पर मौझूद था, लेकिन हमें ऐसा लगा कि जो डाइनेमिक पूरा परचार जो बीजेपी ने किया, जितने उनके स्टार परचार थे, उसके जवाब में जो परिवार है, जिनके चहरुपर अकसर आप चुनाव जड़ते हैं, जैसे प्रियंका जी ने पंजाब में कापी अच्छा कैंपेंग किया था, लेकिन हर्याना में वो नहीं आई, राहूल जी का भी सिर्फ एक प्रोग्राम आपने रखा दूसरा तब रखा जब सोनिया जी क करेंग करेंगिया शिर्फ संद्ध में प्रियंका जी ने कैम अटो चुछ आजिए आप खानी ऑच्रानि कृझा जा सकता था, अच्छी को और आप बूलर है, और यह सब चीजें हैं, वी आप रॉंड प्रियंका जी लेकिन जिस तरह से वरक आउट हुआ, वो इसी तरह से कोई ऐसी बात नहीं होती है कि A या B या C हमारा रशीष नेत्रत्व है हमारे प्रेजिडेंट और प्रेजिडेंट जो प्रेजिडेंट है सोनिया जी इन दोनों का में था तो यह आपके केंद्रिय निसा दे या प्रेस कॉंफेंस करने ज़्यादा आए प्रेजिडेंट में कमते हैं नहीं प्रेस तो करनी होती है यह तो आप लोग भी मानते हैं कि दूसरी पार्टियों के दो खाली पड़े थे उन्होंने प्रेस को कुछ संदेश देना ही नहीं चा लेकिन फिल भी हम समझते हैं कि मीडिया का एक बहुत बड़ा रोल होता है लोग तंत्र में and we respect that, we respect that. को आदी सेंद्या या भुवेंदर सिंग गुदा यह फैसला, high command, high command, high command, high command, high command, high command फैसला करेंगे. आज के दिन लग नहीं को लग रहा है कि हम कर पाएंगे. एको इप्स और बट्स तो बहुत होते हैं ना, वो तो फिर situation के हिसाब से होता है. लेकिन आज हमें लग रहा है कि हम खुद बना से होता है. मैं, जैसे पुरु मुखका मुखेंदर सिंग, हुदा ने भी कहा था, कि या तो BJP को वोट दे तो, या कॉंग्रेस को दे तो. जो कॉंग्रेस को नहीं दे ना चाहते है, वो BJP को दे तो. लेकिन दूसरी जो छेत्रिय दल की पाटिया है, उनको वोट मत दो. तो आपके अन प्लिटिकल असेस्मेंट है, कि आज के दिन दो मेजर प्लेयर्स ही थे, फील्ड में, जो तीसरा प्लेयर है, यह तीसरा प्लेयर एक बहुत इंफ्लूएंशल प्लेयर था. पिछले चुनाओं में, दोहसार चौदा में, तीसरा इंफ्लूएंशल प्लेयर था, in fact, दूसरे नमबर पे डीनल पार्टी थी, हर्यानः में, उस समय, लेकिन तब से अब तक हर्यान में प्लिटिकल स्थिती बहुत बतली है, और जो यह तीसरा घ्ल प्लेयर है, जो पहले सत्य ने दी रही है, यह उसका बिखराव हो चुका है, बहुत ज्यादा बिखराव हो चुका है, उनकी अपनी पार्टी में दी और जंता में भी. तो आज के दिन मुझे नहीं लगता कि उनका इतना ज्यादा राजनितिक वजूद जमीन पर रहा. हाँ, थोड़ा बहुत होता ही है, देखो किसी भी पार्टी का, हाँ, थोड़ा बहुत होगा, पॉकिट्स में होगा कहीं, वो अलग बात है, और उनमें भी दो फैक्शन्स हैं, उनमें से कौन सा फैक्शन्स ज्यादा नीचे कुछ अपनी दिखा पाएगा, वो तो इस चुनाव के नतीजों के बाद ही सभी असेस्मेंट कर पाएगे. मैं तो ये कहूंगी कि जैसे विधान सभा का चुनाव है, विधान सभा के चुनाव में राजिय की जनता ये उमीद रखती है अपनी पार्टियों से कि इस चुनाव में पार्टियां उन्हें बताएं कि उनके लिए राजिय में क्या होगा, क्या पॉलिसीज पॉलो की जाएंगी, उनके लिए क्या किया जाएगा, तो राजिय के मुद्दे ज्यादा एहमियत रखते हैं विधान सभा चुनाव में, लेकिन हमने देखा कि इस चुनाव में राज पार्टिय जनता पार्टी ने दर किनार किया पांट साल सरकार रहने के बाद ये कही ना कही इनकी अपनी तरफ से ये जो कमजोरियां रही या जो फेलियर रहा